तो बच्चों बात करने वाले से अप्टिकल आइची मर्श के प्रट तो अप्टिकल आइची मर्श के अंदर कुछ बैसिक जो पार्ट था पर्ड में डिस्कस किया था प्रीवेस लक्षर के अंदर अदर वच्चों नहीं रहीन डिस्कों से टर्ट बाति करने वाले थैं तो अंदर कंद आया एधि एए सो टेल drawers अइनलाइक रही और इंड देकर आप्टिकल harvest टिक स्पेजों पड़ायका वही से चंटिव कर रहा हूं इस इस प्लेन ओलायई लाइट इस पीचल लाइट को जो पास कराते हैं जो प्रोग नहीं प्राएगे इस प्लेन ओलायट लाईट को जो पास कराते हैं तो यहां पर आपको यहां पर सलुशन को यहां पर है तो यहां पर तो आपका ट्यूब के अंदर हम लोग को फिल किया है या तो वह सब्सक्राइब कर रहा हुआ तो क्या करें कि यहां पर करें कि यहां पर करें कि यह जो लाइट आपको है अपने इस डिरेक्शन में मतलब क्लॉग बाइस और एंटी क्लॉग बैस अगर लाइट होगी वह डेफिनेंटली हम लोग यहां पर आंसर बोल सकते हैं तो यहां पर आपकी लाइट होगी पर आपकी लाइट होगी वह तो आपकी पीपल अईटी है बट यहां पर जो सॉल्यूशन फिल किया गया यह यहां पर फिल किया गया है तभी लाइट आपी क्या हो रही है तो बच्छों नों टिक्ट नहीं हुई इस विए नहीं हो उसको डावनू टिक्रेंगे एक पांपॉंट इस अन्दर को पांपा और पी इनेक्टिब इनेक्टिब कमपॉंट इतनी वासमार है है आहे को यह आफिक्सटी इस पांपा लिए की मेना तरह सब्सक्राइब कर दिस अर्यमारियों कहां रही है कि अभी है है तो बच्चों यहां पे जो कल का सेक्शन था तो ही आपका चल रहा है जिसमें मैंने एक्ष्प्रेंग किया था कि आपके प्लेन पॉर्लाइस लाइक है ठीक है इस प्लेन पॉर्लाइस लाइक को बच्चों मैं पॉलरी मिटर ट्यूब से पास करा रहा हूं जो पॉलरी मिटर के दर मैंने solution को फिल किया है यह तो वो solution और के लिए एक्टेव होगा तो बच्छों और के लिए एक्टेव हुआ तो वहां पे आपकी जो प्लेंड पोरलाइज लाइट है या तो बच्छों को अंदर मैंने किसी solution को फिल किया ठीक है अगर वो solution और के लिए एक्टिव है नाम से बच्छों समझ मैं रहा है आपकली एक्टिव लाइट जो है अगर आपकी प्लेंड पोलराइज लाइट को अगर कोई भी कंपाउंड क्लॉग बाइज या एंटी क्लॉग बाइज रोटीट कराएगा तो बच्छों कंपाउंड पोलरी मिट ट्यूब में कैसा बोला जाएगा और अगर बच्छों के अंदर जो भी कंपाउंड फिल किया गया है अगर वो कंपाउंड लाइट को रोटीट ही नहीं करा रहा है जिस एक्सिस में आपकी पास हो गई तो मतलब बच्छों आपका जो ग इंदर ट्यूब में फिल किया गया है वो कंपाउंड कैसा है और कि इनक्टिव है क्या सभी बच्छों को मेरी बात समझ मारिया है क्या सभी बच्छों को इतनी बात समझ मारिया है सभी बच्छों को यहां तक समझ में आ गया तल कहीं बच्छों अब चलते हम लोग नेक्ट्ट पॉइंट को समझ देंके एस थेंक्यू कि बीच में टाक्लोजी का इसूँ हो सकते बच्छों अगर आवाज नहीं आती है बता दो मुझे मैं करेक्ट करने कोशिस करूँगा सब्सक्राइब को फिर से एक बात चलो कि अभी जॉइन हो रहे हैं यार नाइन ट्वैल हो रहा है और कल से लेक्चर एट थर्टी पे स्टार्ट करूं अगर्वी दिपो पॉइंट यह कि चीज़ां बहुत सारी है मैं किसी भी चीज़ को इस कि नहीं करना चाहता हूं ठीक ह है आपका जो रिजल्ट है वो डिपेंड करेगा सारी के सारी कॉंस्याप्ट करेंगें इसलिए टाइम को आधिक चाहिए इसलिए मुझे भी ठाइम थोड़ा सा मैं आपके साथ परूंगा तो बापी डिश्टरबना करते हूं मैं एट थर्टी से स्टार्ट करूंगा एट आपको फिर से पड़ांगा यार बाकी बच्चे तो पहले से जोड़े हैं इसलिए रिक्वेस्ट मेरी सभी से टाइम से इतनी वाद सब्सक्राइब कर रहे हैं अब नेक्स्ट पॉइंट है काई रेल्टी ठीक है वाट इस दी मीन ऑप काई रेल्टी इस पर रिलेट करता है काईरल कंपाउंट होते हैं अब क्या होते हैं इस पर हम लोग करेंगे डिस्कुशन अभी ठीक है काईरल्टी इस लेटेट बिध काईरल कंपाउंट और और क्यूट्री वड्ट जो है बिटा जो कांपॉंच यह करते हैं कि डाई समेंटरी कि डाई समेंटरी क्या होती है इसको मैं पर टाइश में रिटा रिलेड की जाती है नॉन पर इंपोजबील नॉन ऊपर इंपोजबील मिर्स मीर्र इमेज ठीक है नॉन शूपर इंपोजबिल मिफ्पोजबील मीर्र इमेज पूरी तरीके से ढख लेना और नोन का मतब है पूरी तरीके से ढखना नहीं है ऐसे इतना लेट विए इस इंपोर्टन बढ़ने वाले हैं पहला वारी इंपोर्टन कॉंसेट वेरी बेरी इंपोर्टन कॉंसेट इसे वेरी बेरी इसे इस क्या होता है कि इस अब नहीं करते हैं पूरी तरीके से ओवर लेपना रहे हैं अब मेरे इमेज के सामने ख़ड़े होते हो ना सुबहे साम जब भी आपी जो इमेज बंदी करती है अगर और लेप करती हैं तो उसको होते हैं अगर नहीं पूर्टन के नहीं तो इसको आपन बोलेंगे नौन सुपर इंपोसिबिल मिर्यर इमेज कि इतनी वाद सभी को समझ मारे हैं कि इतनी वाद सभी बच्चों को किलियर हो रही है नौन सुपर इंपोस मेरे में इस अब यह पूरी पूरी जो कंडिशन है यह आपकी ऑप्टिकल ऑई सुमर्स को डिफाइब करें करें वाली है इस तरीके से वह तो इसलिए कुछ यहां से आवाज अगर कर रही है तो बताओ तो नौन सुपर मेरे में इस का पॉप्टिकल करते हैं तो आपके जो एक यह आपका है इस इस आप कि आप इसका यह अगर तो फिर अगर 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 फिंगर सो रुचिया हूंगी वह किस तरीके से सब्सक्राइब कि क्या आपका यह जो बना है यह तो आपका रियर फिकर सी अ अबजेक्ट का तो मुझे बताओ क्या आपका जो हैंड़ सुपर होगा यह नहीं होगा आप अप पर अपने हैंड़ के सब्सक्राइब करेगा यह सब्सक्राइब करें यह तो इसको पूरी तरीके से कवर करेंगा जल्दी से बताओ अब आप मुझे आंसर करो आवाज आरी होगी तो यह आपका जो रियल रियल आपजेक्ट था जो हैंड़ है आपका यह जो हैंड़ से बनने वाला जो इमेज इसको उबरलेप करेगा यह सुरूंब यह इसको यह ओवरलेप करेगा यह आपका रियल हैंड़ है इसकी इमेज क्या होगी बच्चो यह ज्यान दो यह आपका रियल हैंड़ है इस रियल हैंड़ है इसका यह ओना थम कहा होगा यह जाएगा यह फिंगर साथ की इस डिरेक्शन माज जाएगी मतलब इस तरीके से बनेगा पताओ अरे यह इसकी इमेज यूँ बनेगी अगर आप इसको पीछे से इदर लेके आते हो तो आपको देखो फिंगर्स भी ओवरलेप नहीं कर रही ह तो यह आपका नॉन सुपर इंपोसिबल वर्ड को पहले डिफाइन करता हूं ठीक है तुकि काईरल मॉलेक्यूल अक्शली बें नॉन सुपर इंपोसिबल मिरे इमेज का फॉर्मिशन करते हैं तो पहले यह समझ दो क्या सभी को मेरी वाद समझ में आ रही है जल्दी सबत कि इतनी वाद सभी बच्चों को समझ में आ रही है क्या यहां तक किलियर हो गया तो नॉन सुपर मिरे इंपोसिबल इमेज का यह फॉर्मिशन करेंगे यस बचो ठीक है और इसमें एक वर्ड को मैं और लेट करता हू अगर मॉलेक्यूल अंसमेट्रिकल है और मॉलेक्यूल नॉन सुपर मिरे इमेज का फॉर्मिशन कर रहे हैं तो बच्चों वह आपके बोले जाएंगे काईरल मॉलेक्यूल क्या बोले जाएंगे काईरल मॉलेक्यूल आपके बोले जाएंगे क्या सभी को मेरी वास समझ मारी और तभी बचो जो क्या होंगे वह आपके optically, optically active कैसे बचो optically active molecules बोले जाएंगे तो दो condition बहुत ज़रूरी है पहली condition बचो कौन से ज़्दिश होता हो फर्स्ट condition है कि molecule unsammate होना चाहिए इसके बारे में बताओंगा अभी थोड़ी देर में क्या इसको प्रलेट कैसे करेंगे कि इतनी वास अभी को समझ में आई आता है तो कायल molecules बच्चों के लिए रोगे में फिर से रिपीट करतो एक बार कायल ही condition है कि अंसेमेट्र कंपाउंड होना चाहिए शिक्रेंड बच्चों क्या है कि वहां पर आपकी नॉन सुपर इंपोस्बल मिरर इमेज आपको दिखनी चाहिए जैसे हैंड का में एक्जामपल दिया है तो उस टाइप के अब लिया ही का भिज़ए पी से बढने बादी जो में भी इस बिढ़ आपको मैंने यहां पर बनाए पिn इसकी इमेज आपके इसे बनेगे ना, इस तरहाँ कैसे, पताओ जरा, मैंने यहाँ पर S ड्रॉख गिया है, S तरह आपके इमेज बनाते हैं एक बार, तो ऐसे इमेज क्या बनेगी? इस इमेज की रिवर्श बनाते हैं, तो इमेज को जिस तरीके से डवलप होगे. जैसा अगर मैं अपने एक बार लेते हैं B, तो इस B की इमेज क्या होगी देखते हैं, तो यह कुछ इस तरीके से आपकी डवलप हो जाएगी. नेक्स अपन लेते हैं सब्सक्राइब कि अगर मिरर इमेज बनाते हैं तो क्या बनेगी यह कुछ इस सरीके से बन जाएगी तो पताओ आप मुझे यहां पर जितने भी मैंने एक्जामपल ली हो गए हैं यह एक्जामपल मैं समझाने कोशिस कर रहा हूं आपके सुपर क्या आपके सुपर्ण करेंगе क्या पी इसकी अमेज को्पी क्या है यह उसम्झेटे किया है कि है यह सभी के सभी पी है इन प्रियल औबजजक्ट तो देखो इमेज के उपर इस पी या आपका इमेज बना है इस इमेज को पर इस औरจะ को रखे देखो क्या ओबर्लैप ठेका नहीं करनें वाला क्यों तो इमेज को बन रही थे ओ पर इस तरीकर बता हो कि इस्परइंपोस किया है उसने नहीं किया अगर सुपरेंपोस बिल नहीं है तो मैं वह ही बोला हूँ रियल आप्जक्त को इमेज से नहीं और नहीं बीड़ा करना है उसके जो मेज कर लेता तो अगर नहीं किया तो आपका आपकली एक्टिव होगा क्या सभी को बाद समझ मारी है अब इसको देखो इन दों लोगों कंपेर करके आपको दिख रहा होगा बिलकुल आपको दिख रहा होगा कि सर यहां पे जो इमेज बनी है न वो यू बनी और इसका जो रियल तो बेंद को बना तो इसको तरिके से रहे नहीं कर रहे है तो मतलब क्या है जो जो बने वाली जो इमेज है कि अब उस इमेज को पूरी तरिके से ऊबर रप कर रहा है कि अगर कर रहा है तो बच्चों क्या होगा तो आपको सुपर इंपोसिबल आपको देख नहीं तो अबारा कम पर नोर इंपोसिबल में करेगा इस को इसे रिलेट करो बिल्कुल भी सुपर इंपोसिबल नहीं कर रहे हैं तो इस सारे के सारे जो एक्जांपल में सब्सक्राइब को मैं सब्सक्राइब कर रहा है तो नहीं कर रहा है तो बच्चों को समझ मार्या क्या इतनी बाद सभी बच्चों को प्रियुर्ट कि अग्जांपल मॉलीकूल क्या है कि आपको समझ में आगे होगा मैंने आपको इमेज के सब्सक्राइब आपके समेट्रिकल मॉलीकूल कि इतनी वाद सब्सक्राइब क्लियर है समेट्रिकल कैसे थे यह कैसे हैं आपके समेट्रिकल मॉलीकूल होते हैं जैसे इमेज के बारे में अपने बात करें थी उसी तरीके से हम लोग यहां पर देखते हैं तो जो एक मॉलीकूल होते हैं बच्चों क्या करते हैं सुपर मिरर इमेज को यह करेंगे अच्छा वहां पर क्या था बच्चों वहां पर था नॉन सुपर इंपोसिबल मेरे में ठीक है मैं रिपीट कर रहा हूं ध्यान सुनों बच्चों मॉलीकूल में क्या था दूसरी बड़ा कंडिशन क्या थी वह आपके सुपर इंपोसिबल वह नॉन सुपर इंपोसिबल मिरर इमेज इसका मतलब क्या है एक दूसरे को ढख लेना कवर अपकर लेना ठीक है वहां के कवर नहीं तो इस मॉलीकूल को बच्चों हम लोग क्या बोनेंगे तो इस टापके मॉलीकूल सब्सक्राइब आपके और कली और कली इनक्टिव और कली इनक्टिव कंपाउंट्स इस सब्सक्राइब नहीं करें तो इसका सब्सक्राइब शुचा कर सकते पर आपके लिए इसा ही बने नेका यू तो यू को अगर आप बीष से लिए कट करो कि यू को बचछो बच्छों नेगी बो विया अपकी एसा बनेगा नेक्स एक बड़िया सब्सक्राइब यहां पर यहां पर यह सारी के सारी जो दे रखे हैं यह आपके रियल ऑब्जेट और यह जो फॉर्म होएं यह सभी के सभी आपकी इमेजेज हैं इमेजेज हैं अभी आप रियल ऑब्जेट को इमेज के उपर रखो इस एक को लेके आओ और एक उपर रखके दे पूरा ओबर लेप करेगा जब पूरा ढख लेगा तो बच्चों क्या से बोलेंगे हम इप सुपर इंपोजिबिल मिडर इमेज पूरा ठक ले इस भी को इस भी को उपर लेगा तो मेरा मतलब क्या है काइरल में क्या था बच्चों जल्दी से बताव रिग्याइज क्या है अच्छा दूसरा क्या था कि वहां पर जो इमेज फॉर्मिशन वाली बात कर रहे तो वहां पर नॉन सुपर इंपोसिबिल मिडर इमेज मतब नहीं रहे ठीक है तो इसलिए वह कंपॉंट थे और कली एक्टिव कंपॉंट एक आपके काईरल के अंदर एक करन में क्या होगा उल्टा होगा तो इसका एक फॉर्मिशन करेंगे मतब कबर आप करेंगे तो आप सब्सक्राइब करेंगा औ सब्सक्राइब करेंगे तो इस सब्सक्राइब करेंगे और वहां से आपको समझ में भी नहीं आता है मुझे इसक्रीम्शा लाज सकते हैं मैं आपको रिस्पॉंस करेंगा तो आपके पस दो दो अप्शन दोनों और प्रैदा हो ठीक है थोड़ा से लेक्टर को तो बहुत ही बहुत है बहुत ही बैस्ट रहेगा बाकि आप लेक्टर को रिपोट देख तो जो मैं पढ़ा रहो वही आप पहुंद में बैटर रहे हैं सभी बच्चों करना है ठीक है करने की जरूवत है नहीं मैंको मैक्सम चीजां तो आपको मैं सब करके दे रहा हूं सब्सक्राइब करते हैं कारबन एटम के साथ मैं को अच्छे से पता है सभी को बताओ सब्सक्राइब को पता है कि नहीं पहले इतना बताओ सब्सक्राइब को पता है यस और नो वह सेंट्रल एक्टम कारबन हो सकता है या कारबन के अलाबा अधर एक्टम भी हो सकते हैं प्लीज बचो ध्यान दो जनरली क्या होती है और गने के मिस्टी में कारबन को कोई सेंट्रल एक्टम लेते हैं लेकर अधर एक्टम भी हो सकते हैं यहां से रिलेट किया तो यहां पर आपके अलाबा अधर आपके सेंट्रल एक्टम भी हो सकते हैं प्लीज बच्चो यह मैं इसका बोर्ड नहीं है यह मैं क्लियर कर देता हूं तो मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है स्लेबस को मैं जिस तरीके से लिजाना चाहिए पिनिस करना चाहिए उस आप से नहीं हो पर है क जानते हो बार बार कभी बाइस कट होती है तो वह से इसलिए थोड़ा बढ़ना ही चाहिए तो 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 सेंट्रल एक्टम हो सकता है कार्वन की अलाबा अधर एटम भी आपके हो सकते हैं तो दोनों के दोनों आपके सभी को मेरी बास समझ मारिया और इस एश भी ते हैटम के पास् या बचो होना चाहिए फोर डिफ्रेंट जाफन इस वार डिफ्रेंट गूर या बच्चो एटम फोर डिफ्रेंट गूर्प या एटम आपके नक्टिड होने चाहिए होना बहुत जरूरी है अगर होगा तो बच्छों क्या बोलेंगे बहुत टाइम से आपका दो का मदलब क्या है कि एक ऐसा एक वह सकता है या कारवन के अलावा आपका कोई भी अधर एक पूरी की पूरी प्रियोट टेबल के अंदर जहां पर उसका है कारवन अट्रम के पास है अधर एक फास होने चाहिए इस टाइब के सेट्र वह लोग बुद्टी का या सभी को मेरी वास समझ मार्या जदी से बताऊ कि अगर तो क्या करेगा यह बहुत बार यह होता है कि अगर कायल सेंटर दिख दिया तो हम बोल देते हैं कि लेकिन बच्छों हमेशा ऑल्वेस हमें आप लिकूंगा ऑल्वेस तो अगर फोर डिफ्रेंट गुरूफ हैं तो दिस नॉट इनेसेसरी कंडिशन और दी ऑप्टिकल एक्टिविटी के लिए नेसेसरी कंडिशन नहीं है मतलब आपका कायरेश सेंटर अकर हो गया तो कंपांड्च नहीं होता है आपका उप्टिकल एक्टिविदी वहसकता है आपका और अपन कि अब यहां से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं मॉलेक्विल्स के एक्षाम यहां दो तो सबसे पहले बच्छों मॉलेक्व लिया है मैंने ध्यान देना आपको बताना है कि नहीं है फ्लॉरीन ग्रॉमीन जल्दी सांसर करना सभी बच्छों को आयोडीन एंड नेक्सिस फ्ल यह बैस फोर्म है अब इसका लिए आंसर करो ठीक है यहां पर ट्रीटियम है सभी बच्छें आंसर करेंगे ठीक है आप आंसर करने की बारी है फाल्स चेकें हो गया थाड़ प्याद थाड़ मॉलेक्विल मैं यूं बना दिया यहां बच्छों दिरिया मैंने हाइड रॉक् फॉर्थ कंपॉंड प्याते हैं मैं कंपॉंड देता जा रहा हूं आंसर बताते चलो जिस भी कुश्चन में डाउट हो वेटा उसको लेख दो आप देख लूँगा ठीक है कमेंट वोक्स में और मैं आपको रिप्लाइब करोंगा यह फूर कंपॉंड यहीं पर जल्दी आसा करेंगे सब्सक्राइब कारवन डबल बोल्ड का इसके साथ ग्रोमीन यहां पर है यहां है इधर आपका स्य इस्त्री है यहां पर है यहां पर यहां पर बच्चों यहां पर होगा बन काईरल सेंटर बटकर शेंटर आपको में आते हैं कि में किज़ों सर्थ होने चाहिए तो क्या बच्छों के फिर्ट है इसापिक फॉर्मेन है यह 1 सब बच्छों का बहुत है तो डेष्ट का मदलब क्या होता है प्लीन के नीचे प्लेंग के नीचे होगा तिक है तरफ हेट्रोजन होगा त्रफ त्रफ प्रीटियम होगा ति कैपिटल टी जो लिखा है तो आपको प्लेंग के नीचे होगा यह बीच में कारबन यह आपका एक सिगमा दो शिगमा तीन सिगमा चार सिप्टी यहां चारों का चारों का डिफ्रेंट है यहां पर हाइड्रोक्शी यहां पर आपको मिलेगा फूर्थ बीच में तक वो कार्बन दिख रहा है यहां पर फोर सिग्मा दो सिग्मा तीन सिग्मा चार सिग्मा लडिएज एश्पी त्री हाइवड़ाइड इस पर चार डिफेरेंट ग्रूप हैं दो तो बच्छो ध्यान दो क्या चारों डिफेंट नहीं सर यहां पर हैड्रोक्षी मेंच कर गया है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर है इसलिए होगा जीरो कारल सेंटर आपको मिले मेरी बास समझ मारी है सब्सक्राइब की बात करते मैंने यां पर यहां नहीं होगा नहीं होगा यह यहां पर बिलेंगे जीरो काईर सेंटर क्या सभी को इतनी बास समझ में रही है और भी बहुत सरी क्वेशन कराने बाला हूं चलो अब बच्वों बात करेंगे कुछ और अदर मॉलीकूल की तरह ठीक है यास थेंक यू तो अब देखते हैं हम लोग नेक्श मॉलीकूल इस नाइट्रोजन द्यान दो बच्वों इसको फिर से फस्ट कर लेते हैं अपन नाइट्रोजन नाओ इटिस हैं पॉस्टिफ चार्ज इस आरटू नाओ दिस इस आरवन एंड यह सेंटर लेटर में नाइट्रोजन इस से अपन माल लेते हैं यहां पर आर थ्री और इदर माल लेते हैं बच्वों फर्स्ट कंपाउं जंदिशान से टिक करो सभी लोग यह उसको मैने यू मना दिया विटा डबल बॉंड हो आप फोर्थ कंपाउंड मैं थोड़ा मैं चैन्स करता हूं बैंजीन के डेरिवेटिब लेकि आता हूं कुछ है यह आपका यहां पर हो गया है इस तरीके से डबल बॉंड है तो चीज़ें सही नहीं हो पाएंगी तो इसलिए मैं पहले आपको पहले आपको बार्न करता है और इ रहीं करो कि सब्सक्राइन पाइए टाइ đấy इसके बात करेंगे पूर के इस तरीके से यहां पका तरीके से जली साथakah लग Alec तरीके से हैं उस त्रीके से वह पहला है इतने यह आपको दियान से बताना घिंगार यहां यहां पे कख शूरू करूरीज उस्वरीट ओड़स स्ट्वर जल्धी से नेक्स्ट नाइन्थ मॉलेक्विस लेते हैं यहां पे ले लिए इस तरीके सिख बैंजीन और बैंजीस अटेच्च के हमने आपके क्लोरीन और ऊपर कर दिया मैंने ऐसे आपके मिठाइल ग्रोप ठीक है चल्दी से बता हूँ आंसर देखता हूं सभी सभी बचो के आंसर आने प्रफ्ट कायल सेंटर पूर में फाइब कायल सेंटर ओके जल्दी बताओ आंसर बिग्रीज फर्स्ट में ओके ठीक है बगलोग भी आगंशा अमूल पिरस्ट अमूल या अनन्या अनिकेट एंड अन्रोथ अर्जुन अथर अभिशकार अभिशकार बिटा यार आंसर करो य अबने अभी तक कोई रिस्पोंश निगें कोई आंसर नहीं करते वा कृष्णा चितिज नुद्धि पार्थ और प्रत्मेश प्रतीक रादिका रुट्वी शाक्षी रोहित सब्सक्राइब करो या सब्सक्राइब क्या क्या यहां पर कितना आंसर होगा अभी दस बच्चो ने आंसर किया बाकी लोग भी आंसर करो या रो इतनी किया है प्रत्मेश ने किया है यह ने किया है तो दिखते हैं यहां पे कितने-कितने आंसर होगा थोड़के परती के ने आंसर किया है विल्टे ने अंसर किया है अ तो दिए हृस्टक्रारश अपन बात करते अपंपॉर्टर ने रिस्पोंस करते रहेंगे चीज़ें डाउट पूछते रहेंगे ठीक है डेफिटली उनका रिजल्ट अच्छा आएगा पिछले साल भी यही हुआ था मैं फिर से बोलता हूं पिछले साल भी मैंने सारे बच्चों को ओनलाइन पढ़ाया था ठीक है बिगोजो पैंडमिक मैं बच्चे पढ़ते रहो हुए रेप्लाइबकिन नहीं किया उनकी रेजल्ट बहुत ही गटी आए मैं सीधर सीधा बोलता हूं मैंने आपको बहुत क्लास रूमें बोला है लिकन जो बच्चे पढ़ते रहे उनकी रिजल्ट हमेशा है जो शें और कुछ बाएं आया है इसलि सिर्फ ज्वाइन हो जाना वी बात को नहीं सुनना कर देना यह बहुत साइब नहीं है तो इसमें एक सिक्मा यहां पे एक सिक्मा दो सिक्मा तीन सिक्मा चार सिक्मा देख रहे हैं जदी से बताओ सिक्मा देख रहे हैं कि चारो का चारो ग्रुप डिफरेंट हैं हांसर बिल्कुल डिफरेंट है तो यहां पर बात करो यहां पर बात करेंगे तो यह आपका यहां पर यहां पर यहां यहां बड़ा यहां से यहां से आंसर नहीं बनेगा इस पर आपका पर सिर्फार देख रहे हैं तो मतब यहां से को यहां से कोई काईल सेंटर नहीं अब यहां पर यहां पर आजओ कि यहां पर एक होगा है और बाकी यहां से बनेगा इंगा नमबर करके देख लेना होगा बन टू ठीट है यहां पर है जाए है कर रहा हुगा और कहां पिए है जाए है नहीं होगा और नीचर तरफ यहां पर कितना आशर यहां पर की बात करते हैं छीक से नहीं आ रही है अभी आवाज ठीक से आ रही है इसमें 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 ठीक होगा और एक ग्रूप यह हो गया यहां पर कितने सेंटर हो गया तो यहां पर आपको मिलेंगे तो प्लीज जान दो जिन बच्चों को जही मैंस निकलना है एक्जाम क्वालिफाई करना है उनको बिल्कुल कांट्रूस पढ़ना पड़ेगा मैं तो अब यहां से बैसे मिलेंगे और अलग से मनें बोला था अप्रिल मंत से लेने मालों कुछ-बच्चों का कि यहां पर इस तरीके से कि यहां पर कितने होगे तो यह तो हो नहीं सकता यहां से यहां से बढ़ बाइस से बड़ा यहां पर कोई आपको डबांड की वह से आपका यहां पर क्या हो जाएगा अट यहां पीट टू तो नहीं देख रहा है तो यहां पर यहां पर सेंटर नहीं होगा तो यहां पर यहां पर आंसर होगा आपका सभी को समझ में यहां पर आगा जंदी से बता है यहां तो यहां तक यह क्लिर हो गया सभी अब बात करते बढ़ाएं इसके बात नेक्स्ट नेक्स्ट लिटते हैं अम लोग नेक्स्ट आपकी है कंडिशन ठीक है कंडिशन और ऐसे frenzy कि यह खिल अपर आपकल अबाटीविटी की की जो कंडिशन हैं हमारी क्या हैं वह क्या कंडिशन फॉर फाफ यह बात करना को एक कोई एक मॉलिक्वूल मैं लेकूंगा एक मॉलिक्वूल इस ऑप्टिकली कोई भी मॉलिक्वूल जो होगा वो अप्टिकली एक्टिब कब होगा वो उसके पास अभी हम लोग ने पड़ा है होना चीजिए सबसे पहली कंडिशन की वहां पे कायरल सेंटर होना बहुत जरूरी बताओ जल्दी से एक कोई भी ऑप्टिकलिय क्टिव क्या कब होगा बटा अब्सक्राइब तब होगा जब वहां पे काया जब तिखना चीए समझ मारें कायल सेंटर दिखना चाहिए कायल सेंटर का मत्तभी बच्चों क्या है अन्समेंट्रकल नीचर आपको दिखना चाहिए या फिर अपने इसको एक कंडिशन में और ले सकते हैं मैं इसको और करके भी लेख सकता हूं कि वहां पे इसके बारे में लोगों ने पड़ा था मतलब अग नइकरें करें तो यह दो ना मेरी बास समझमा रही है कंडिशन फॉर आपकल एक्टिविटी के हम लोग बात कर रहे हैं कोई भी मॉलीकुल आपकल एक्टिव कब होगा जब उसके पार सेंट्रों पर भी रिलेट किया मैंने बहुत सारी क्वेशन किया है आपका सेंट्रल एक्टम हो सकता है या फिर आपका अधर एक्टम हो सकता है मैं नेट्रोजन की एक्जांपल लिए थे मेरी बास समझमा रही है तो एस्पित्री होना बहुत जरूरी है और इसके साथ का आपका जो सेंट्रल है अधर एक्टम भी हो सकता है लेकिन उस एस्पित्री एंट सेंट्र के पास आपके फोर आपके होने चाहिए ऐसा होगा तो हम उस मॉलेक्विल को बच्चों क्या वोलेंगे और अपक्ली एक्टिव क्या मेरी वास समझमा रही है कि इतनी वास सभी क्लियर है यह अब देखते हैं देखो हम लोग यहां पर ध्यान दो बच्चों यहां पर दो एक्ष्पिलिंग क्य सब्सक्राइब कर रहे हैं आपका अप्टिकली एक्टिव होगा क्या आपको मेरी बास समझमा रही है सभी को वह अप्टिकली एक्टिव होगा उसकी मिररे में बनेगी उस ऑबजेक्ट की मेरे में बनेगी बनेगी इस वह बच्चों कैसी होगे बदाओ मैंने बदाया था पड़ाया था कि उनसे बनने बावी जो मिररे में रही है कि आपको मेरी बास समझमा रही है ऐसे कंपाउंड को बच्चों को मिलेगा या सभी को मेरी बास समझमा रही है जल्दी से बताओ अब यहां पर इस एक्जामपल लिया है इस एक्जामपल को दो बच्चों को बच्चों कि आप पर है इस अगर यह लेफ्ट होगा तो यह राइट पार्ट होगा और जल्दी से बीचों क्या होती है मैं पढ़ाओंगा द्यान सी अभी सिंपल बात कर रहे हैं कि मेरी वास समझमा रही है क्या सभी बच्चों को इतनी वास समझमा रही है अरे बच्चों आप तो यहां पर यहां पर आगया तो मतलब तो कैसा हो गया एक मतलब क्या है यह कंपाउंड और एक्टिव नहीं होगा यह अप्ली इनेक्टिव होगा इस कंपाउंड को देहां से इस कंपाउंड में क्या आपको जो सीयल उपर देख रहा था वो नीचे देगा बिल्कुल सभी नीचे था वो ऊपर देख रहा है यह नीचे दिख रहा है यह क्लोरी नीचे था तो अब इस पूरे आपजेक्ट को यहां से उठाओ और इसकी इमेज को पर रख दो जैसे आपको लागा नहीं करेंगे तो बच्चों में अब्जेक्ट कैसा हो गया और अप्रिक हो गया जिसको आप लोग बोल सकते हैं बिलकुल नीचे लगाए नौन सुपर इंपोजबल मिलर में मॉलीकूल इस आर इनेंचियो मर्स बोलते हैं तो इनेंचियो मर्स है क्या मैं बत इसको बच्चों में जाके निकालते हैं डी फॉंसी आप अभी किसी को भी बोलो कोई दिक्कत नहीं है तो डी और एल फॉर्म यह आपस में बच्चों कैसी है इस च्वल नहीं तो इस च्वल नहीं है तो इस क्मांपॉड्ट को दोनों कामउड को इस एक मॉन को तो हिसfight वी कामपॉड्ट को लिक्षर को और खोतें मैंनेंचियो मर्स क्या हूं थैर कि ज्सिञली mould शाता thing इंच्व मर्स का मदब वह नौन सुपर इंपोजबल मिर्या इमेज उनको इन चुमर्स बच्चों पेर होते हैं जिनकी आपस में क्या हो इमेज नहीं बन रही हो सुपर इंपोजब ना कर रहे हो एसे हम बोलते बड़ा इन चुमर्स क्या इतनी बास अभी को समझ में आ गए तक है कि आज टाइम हो गया है तो लेक्चर को लोग फिनिस करते हैं डाफिनेंटी लेक्चर करते हैं कल मिलेंगे तब कंटिन्यू करूंगा ठीक है अब जाइन हो जाना